अगर कोई जेल में है तो उसे जेल के अंदर से किसी ना किसी साजिश के पास मार दिया जा रहा है। अगर कोई जेल के बाहर है तो पुलिस के कस्टडी में फिर उसे किसी ना किसी बहाने से मार दिया जाए। सत्ता से किसी कि आखिरकार कैसे किसी की मौत पुलिस के कस्टडी में या फिर जेल के अंदर आते हुए हो जा रही है, ये सबसे बड़ा सवाल है कि सरकार को क्या अपने सिस्टम नहीं संभाल पा रहे। आने वाले समय में जो लोग भी नरेंद्र मोदी से सवाल करता है, भाजपा से सवाल करता है, सत्ता से सवाल करता है, तो उसको जेल के सलाखों में सरकार डाल देगी और उसके बाद अगर सरकार को ज्यादा उससे डर है तो उसकी मौत के घाट उतार देगी। आजकल कब किसी की मौत हो जाए ये कहना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि बता दें कि जब से भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई है तब से सत्ता का सिस्टम खराब जरूर हो गया है। या तो नेताओं के इशारे पर काम कर रहे हो, लोग तो अब जेल जाने से, अस्पताल जाने से ज्यादा इतराने लगे हैं। आखिरकार मुस्लिम नेताओं को ही लगातार क्यों भारतीय जनता पार्टी के लोग या फिर सरकार टारगेट कर रही है? आपको बता दें कि बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के समय पूर्व सांसद मोहम्मद shahabuddin साहब की मृत्यु दिल्ली के तिहाड़ जेल में कोरोना काल में हो गई थी। मौत के बाद डॉक्टरों ने बताया कि उनकी मौत कोरोना से हुई है, लेकिन उनके परिवार वाले और उनके चाहने वालों का कहना था कि उनकी मौत कोरोना से नहीं बल्कि सत्ता के इशारे पर कराई गई है। उसके बाद आते हैं उत्तर प्रदेश पर। उत्तर प्रदेश में चुनाव के समय में ही पूर्व सांसद माफिया डॉन अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ की मृत्यु पुलिस के कस्टडी में गुंडों द्वारा उसकी मौत करा दी गई। मौत के बाद परिवार के लोगों और समर्थकों का यह आरोप था कि सत्ता के इशारे पर दोनों भाइयों की मौत का अंजाम दिया गया है, लेकिन पुलिस प्रशासन का कहना था कि उनकी मौत कुछ आपराधिक लोगों द्वारा किया गया है। और अब पुनः लोकसभा चुनाव 2024 से ठीक पहले पूर्व विधायक Mukhtar Ansari की मौत हो गई है। कुछ दिन पहले ही Mukhtar Ansari को बांद्रा जेल में ही खाने के जहर मिलाने की खबर सामने आई थी। उसके बाद से लगातार Mukhtar Ansari की तबीयत खराब चल रही थी। Mukhtar Ansari के भाई सांसद अफजाल अंसारी कि उनके भाई को सत्ताधारी लोग जान से मारना चाहते हैं और आज जब Mukhtar Ansari की तबीयत तेज खराब हुई तो उनको अस्पताल में भर्ती कराया गया है। उसके बाद से रात आठ बज के पच्चीस मिनट पर यह खबर आई कि उनकी मौत हार्ट अटैक से हो गई है। अब लगातार उनके परिवारजनों और उनके समर्थकों का कहना है कि Mukhtar Ansari की मौत हार्ट अटैक से नहीं बल्कि सत्ता के इशारे पर और साजिशों के तहत उनकी मौत को अंजाम दिया गया है। अब लगातार सरकार सवालों के घेरे में है। लोग सरकार से ये सवाल कर रहे हैं कि कोई अपने आप को सुरक्षित कहाँ महसूस करे। जेल में रहो तो जेल के अंदर से मौत हो जा रही है और जेल से बाहर जाओ तो पुलिस के कस्टडी में मौत हो जा रही है, अस्पताल में रहो तो अस्पताल में मौत हो जा रही है।
अब लोगों को सरकार के सरकारी षड्यंत्र पर जो तंत्र है उस पर सवाल उठ रहा है। अगर कोई जेल में है तो उसे जेल के अंदर से किसी न किसी साजिश के पास मार दिया जा रहा है। अगर कोई जेल के बाहर है तो पुलिस के कस्टडी में फिर उसे किसी न किसी बहाने से मार दिया जाए। आखिरकार ये प्रशासनिक व्यवस्था में क्या पुलिस प्रशासन या सरकार फुल क्यों रहे हैं? लगातार सवालों के घेरे में है मोदी सरकार और यह सवाल तो बनता है कि सत्ता से किसी कि आखिरकार कैसे किसी की मौत पुलिस के कस्टडी में या फिर जेल के अंदर आते हुए हो जा रही है। ये सबसे बड़ा सवाल है कि सरकार को क्या अपने सिस्टम नहीं संभाल पा रही है? क्या सरकार लाचार हो चुकी है? क्या सत्ता में बैठे हुए लोग या सत्ताधारी नेताओं के इशारों पर जितने भी अधिकारी हैं, अफसर हैं, वह काम कर रहे हैं? कई सारे सवालों के घेरे में है सरकार। अब तो लोग जेल जाने से भी डरने लगे हैं और लोग यह सवाल उठा रहे हैं कि आने वाले समय में जो लोग भी नरेंद्र मोदी से सवाल करता है, भाजपा से सवाल करता है, सत्ता से सवाल करता है, तो उसको जेल के सलाखों में सरकार डाल देगी और उसके बाद से अगर सरकार को ज्यादा उससे डर है तो उसकी मौत के घाट उतार देगी। अब तो लोग ये भी सवाल उठाने लगे हैं कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी की भी तबीयत खराब रहती है, उनको भी शुगर की बीमारी है, उनको भी ब्लड प्रेशर हाई होता रहता है। अब सरकार अरविंद केजरीवाल से डरती है, सरकार उनको भी किसी ना किसी बहाने जेल के अंदर ही ना मरवा दे, ये बहुत बड़ा सवाल है। और लोग यह सवाल अब उठाना चालू कर दिए हैं कि आखिरकार सिस्टम से लोगों का भरोसा क्यों उठता जा रहा है। सरकार को ये सोचने की जरूरत होगी, क्योंकि लगातार ऐसी ऐसी खबरें आ रही हैं जो बिल्कुल चौंका देने वाले हैं। बिहार के पूर्व सांसद सिवान के मोहम्मद shahabuddin की भी मौत तिहाड़ जेल में हुई थी और तब ये बाहर बताया गया कि कोरोना से उनकी मौत हो गई। उसके बाद Atiq-Ashraf दोनों भाइयों की मौत हो गई जो कि पुलिस कस्टडी के अंदर थे और पुलिस कस्टडी के अंदर रहते हुए भी उनकी मौत हो गई है। ये बिल्कुल सोचने वाली बात है कि अगर पुलिस कस्टडी से ये दोनों डॉन माफिया उत्तर प्रदेश के थे जिनको ले जाया जा रहा था, तो अपराधियों का इतना मन कैसे भरा? मीडिया भी सामने थी, मीडिया के सामने मार दिया गया और अब वो दोनों अपराधी हैं, कुछ अता पता नहीं है कि वो कहाँ है। और अब उसके बाद एक और डॉन माफिया Mukhtar Ansari, और अब उनकी भी मौत हो गई है। और खबर ये बताया गया, मेडिकल टीम और डॉक्टर अस्पताल वाले ये बता रहे हैं कि हार्ट अटैक से मौत हुई है, लेकिन लोगों का कहना है कि हार्ट अटैक से नहीं, ये हत्या भी साजिश के तहत की गई है। क्योंकि देख लीजिए, देश में लोकसभा का चुनाव 2024 सर पर है और होने वाला है। और Mukhtar Ansari ने पहले भी आरोप लगाया था कि जेल के खाने में जहर मिलाकर दिया जा रहा है, जिसके कारण पेट में ऐंठन हो रही थी, जिसके कारण तबीयत बिगड़ रही थी। और उनके परिवार वालों का भी आरोप है कि जेल के खाने में जहर दिया जा रहा था जिससे उनकी मौत हुई है, कोई हार्ट अटैक से नहीं हुई है। लोगों का कहना है सिस्टम पर बड़ा सवाल उठ रहा है कि ये हत्या भी साजिश के तहत की जा रही है। लगातार ऐसे ऐसे मामले सामने आ रहे हैं जो कि बिल्कुल चौंकाने वाले हैं। किसी की जेल में मौत तो किसी की पुलिस कस्टडी में मौत। अब देखना होगा कि अब किसकी बारी है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल से भी सरकार डर रही है, वो भी किसी ना किसी बहाने जेल में है। इंतजार कीजिए कि अब किसकी बारी है और तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ NBC 24 पर।